नमस्कार मैं आसीस पाठक आप सभी का शौगत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में जितने भी बच्चे चैनल पे नए हैं एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे और इस वीडियो को जादे से जादे अपने बित्रों तक सेयर करें क्यूंकि ये ए वहां पर फॉर्म फिलफ सुरू हो गया है और जब फॉर्म फिलफ सुरू हो गया है तो वहां पर बच्चे फिल करते समय एक help dex number दिया गया है तो बच्चों ने पता किया कि क्या BCA, BTEC, MCA ये eligible है कि नहीं तो जो वहां से उनको जबाब मिला था तो वह बच्चों ने हमें फोन करके बोला कि सर ऐसा-ऐसा कहा जा रहा इंक कोर्सिस के बारे में क्या किया जाए है तो फिर मैंने भी अपने अस्तर पे पता किया मैं खुद ही गया था और उसके बाद से पता करने के बाद जो मुझे बाते पता चलिए वो मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगा ठीक है इससे पहले जब मैंने पता किया था जो information मिली थी वो अलग थी आज जो information मैं आपको दे रहा हूं वो अलग है ठीक है लेकिन हाँ इसके लिए पूरी team प्रियास कर रही है आपके हित के लिए कि जिन बच्चों के साथ गलत हो रहा है उनके साथ team कोशिस कर रही है कि ये जो गलत हो रहा है जो वो चीजे समझ नहीं पा रहे हैं कि technical और non-technical क्या है उस पर हमने काफे बात चीत हुई थी application भी हमने डाल के आए मंडे को फिर एक बार जाना है सिस्तिती में हैं उनको समझ में नहीं आ रहा है प्रश्न भी यहीं हमसे कर रहे हैं कि बच्चे अब सर क्या करें हम ठीक है तो वो बच्चों के लिए मैं ये वीडियो लेकर आया है उनका विश्वास्ता के सर आप एक बार वीडियो बना दीजिए तो मैं ये बना दे रहा हूँ कि आपको क्या करना है और हम आपके साथ हैं जो भी चीज़ें होंगी उनके साथ साथ चलेंगे तो अभी मंडे को एक बार और जाना है तो देखा जाएगा क्या चीज़ें आ रही है ठीके और जो आप लोग एसिस्टेंट वहाँ हल्प डेक्स एसिस्टेंट को फोन करते हो देखो उनको जो उपर से ओर्डर होता है वो ही बताते हैं ठीके अभी मैं पूरा एक एक कड़ी आपको बताऊंगा कि क्या क्या हुआ कैसे कैसे आपको कैसे नौट एलिजबल किया गया किसको एलिजबल किया गया तो ध्यान रखो तो इससे पहले मैंने जो एक वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपसे बताया था कि कुछ टेक्निकल डिग्रियां हैं जो समकर्च मानी जाएंगी डिप्लोमा के और ये खासकर मैं जो बात कर रहा हूँ वो हेड ऑपरेटर प्रधान परिचालक के बारे में बात कर रहा हूँ तो प्रधान परिचालक में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर जो दिक्कते हैं बच्चों के सामने उसके बारे में बात कर रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पर लिखा है डिप्लोमा तो जिस्तमे मैंने पहली वीडियो बनाई थी, वहाँ पर कुछ बच्चों ने तो को मैंने बताया था कि यह equivalent होंगी, लेकिन कुछ बच्चों के साथ यहां गलत हो गया क्योंकि उस समय जब हमने पता किया था तो उसी आयोग के लोगों ने मुझे बताया था कि ऐसा ऐसा है यह सब कुछ चलेगा लेकिन अब वो अपने ही बातों से मुकर रहे हैं ठीक है तो बात कल क्या हुई वही मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिए जो हेड अपरेटर का फॉर्म है प्रधान परिचालक में तो सबसे पहले में था इसू बीसी और एमसी वालों के साथ यही बच्चों के सबसे जादे इसू थे यही बच्चे हमसे जादे कनेट हैं और यह बोल लए थे कि सर इसके बारे में पता करें आपने भी फोन करके पता किया होगा तो आपको सीधे बोला गया होगा नहीं आप eligible नहीं है इससे पहले यह eligibility थी बाद में नहीं हो गई अब इसका reason क्या दिये इनका कहना है कि BCA, MCA क्या होता है कभी-कभी 10 plus 2 में जिनका math background नहीं होता है मतलब PCM नहीं होता है वो भी BCA, MCA कर लेते हैं ठीक है और दूसरा reason यह है कि इसमें यह application course है और यह क्या है computer application है ना कि computer science course है इसमें application पढ़ा जाता है और इन सब में क्या पढ़ा जाता है आपके BTEC में अगर CS में जाओगे अगर CS branch इसको ले लिया जाए तो इसका CS branch और BCA में difference उन्होंने हमको समझाने लगे हमें तो नहीं लगता है अगरी हमसे लेपस देखें और एक-एक आपका प्रोग्रामिंग जो यह पढ़ते हैं वही प्रोग्रामिंग यह पढ़ते हैं हाँ थोड़ा सा हलका course होता है लेकिन है तो यह degree का course ठीक है लेकिन उन्हें यह समझ में नहीं और वो कर रहे हैं प्रोफेशनल डीरी है लेकिन कौन समझा है वो कर रहा है हमें जो बताया गया हम वो आपको बता रहे हैं ठीक है तो यह इस चीजों पर वो अड़े रहे हैं तो यह बात निकल के आई हैं कि BC और MC वालों को कर रहे हैं कि सबसा है ठीक है तो हमने भी जाके जहनugen भरती बोट पर पता किया तो वहां भी वी जवाब है सब का उपर से वर जबात कि इतना भी बोलो कुछ उनको समझ में नहीं आ रहा है लेकिन हें गलत हो रहा है यह क्या है गलत यह सहीं नहीं है क्यूंकि अगर यह Takara मैं ठीक है टो कर या BCA मैं बताऊं आप कभी भी सर्ज मानना BCA जो MCA किया हुआ बच्चा होगा जो MCA किया है वो already equivalent होता है किसके BTEC के किसके equivalent होता है BTEC के जो MCA किया हुआ है यह मैंने बात भी रखा गया था कि सर MCA जो होता है equivalent to BTEC जो चीज़े कह दी गई है मैंने बोला कि पहले आप लोगों ने ही बताया कि यह eligible है फिर बात में आपने कहा नहीं eligible तो यह चीज़े जो है करना उस समय clear नहीं ता अभी पूर रूप से clear हो गया है कि BCA तो अभी कुछ भी 100% हम नहीं कह सकते हैं उनको भी उन्होंने कहा कि clear हो गया है लेकिन surely यही है कि उन्हें भी पूरी तरह clear कुछ भी नहीं है लेकिन जो बताया गया वह मैं बता देना हूं कि अभी उनके यहां से कहा गया है कि यह eligible नहीं होंगे ठीक है बीटेक के जितने भी ट्रेड हैं जो आपकी डिप्लोमा में ट्रेड दिये गए हैं नोटिफिकेशन में वह सब eligible है CS हुआ IT हुआ electronics हुआ और electronics के जो सब branches होते हैं electronics and instrumentation electronics and communications ठीक है electronics and electrical engineering यह सब ठीक है उसके बाद से electrical ठीक है उसके बाद से mechanical यह सब ही यहां देख लो civil की कुछ बच्चे पूछ रहते हैं तो civil आपका allow नहीं है बीटेक civil allow नहीं होगा ना ही डिप्लोमा civil लिया जाएगा ना ही बीटेक civil लिया जाएगा तो इस बात को ध्यान रखना CS, IT, electronics, electrical, mechanical यह सब क्या है आपके लाओं और भी जो trade दिये हैं उसी trade से अग आपने higher degree किया है मतलब बीटेक किया है तो आप eligible हो अब आज आते हैं BSC वालों को आप फोन मिला के पूछोगी जो BSC computer science वाले हैं तो उनको भी कहा जाएगा कि नहीं आप eligible नहीं हो लेकिन वहां पर जाने पर इसका positive response मिला वहां पर जाने पर इसका positive response मिला यह क्या response मिला क् बैठते हैं आपका फोन अटेंड करने हैं वह एक assistant है जो रखा गया है कि form में कोई भी दिख्कत आए तो बच्चे आप से पूछ सकते हैं ठीक है तो उन्हों से मैंने भी खुद inquiry किया जब बच्चों ने कहा तो मैंने भी कहा क्या BSC वाले उतून का एक ही रठ है नहीं लोग का रहें कि नहीं यह नहीं होगा लेकिन इसके बारे मुनोंने बताया कि नहीं यह eligible होगा कौन कौन से जो BSC honors की डिगरी लिए है BSC honors की डिगरी अगर आपने CS trade से लिया है या IT से लिया है या electronic से लिया है ठीक है अगर आपने BSC Honors कहीं कहीं ये चलता है CS IT Electronics से ले मतलब आपके डिगरी में लिखा होना चाहिए BSC CS BSC IT BSC Electronics तब आप applicable होगे तब आप भर सकते हो फॉन को लेकिन आपकी डिगरी अगर BSC सिंपल है मतलब BSC है और आपने प्रते एक वर्स में Computer Science पढ़ा हो ठीक है प्रते एक साल एक सब्जेक्ट है अपने Computer पढ़ा हो Physics पढ़ा हो Math पढ़ा हो तो ऐसे लोग नहीं eligible होंगे ठीक है ऐसे लोग eligible नहीं होंगे क्योंकि वो एक सब्जेक्ट में आएगा अब जब आप Honors की डिगरी लेते हो CS, IT, I Electronics तो यहां टोटली जो BTEC का एक तरह से होता है सिनेरियो वही सिनेरियो BSC वाले में होता है समझ रहे हो वही उसी सब्जेक्ट से लेकर चीज़े आपको पढ़ाई जाती है कोई अलग चीज़े नहीं पढ़ाई जाते हैं कम्प्यूटर के ही 3-4 सब्जेक्ट होंगे ठीक है इलक्ट्रोनेक्स के ही 3-4 सब्जेक्ट होंगे तो वह वाली डिगरी जो होगी अगरे आपके पास वह मानने होगी बाकि Simple BSC, Simple BA, BCOM, कोई भी graduation degree मानने नहीं होगी ठीक है तो मैं बच्चों के साथ दिक्कत हो गई कि जो बच्चे विचारे BCA किये हुएं कहीं न कहीं वो कम्प्यूटर में भाई उनको कम्प्यूटर का अच्छा खासा मौले जो होता है लेकिन यहां आयोग समझने को तयार नहीं है जो यह MCA कर चुका है वो खुदी भी टेक्के एक्वेलेंट होता है CS के लेकिन वो आयोग समझ नहीं रहा बोला है नहीं ठीक है उनका एक रिजन यह था कि BCA, MCA कोई भी कर सकता है किसी भी trade का वो PCM ना किया वो तभी भी कर सकता है चलो ठीक है लेकिन जो PCM किया है उसके स साथ नाइसाफी हो रही तो यह सब चीजे काफी देर तक बात चीत हुई लेकिन निसकर्स कोई भी 100% उनका बस एक ही काम था कि यह बोल दिया गया है तो यह नहीं है ठीक है उसके बाद भी हमने अपनी पूरी कोसिस की है देखते हैं क्या होता है लेकिन मेरा यहां लास्ट सिंत रहो आपके लिए कंप्यूटर ऑपरेटर तो आई ही रहा है और वही चीजे पढ़नी है आपको थोड़ा सा डिफरेंस है वहां बहुत ज्यादे मतब असी कोश्टन्स तो आपका कंप्यूटर पढ़ना है लेकिन बाकी जिननल नौलेज हो गया रिजनी हो गया वो तो पढ़ना ही पढ़ना है तो मैं लाश्ट में बस यही कहूंगा आप लोगों के साथ कि एक्जाम के बाद जब डीवी होता है वहां पर यह सब चीजे चेक होती है ठीक है तो एटलिस्ट अभी जो बात है वो चार सो जो भी आपकी फीस हो भी ठीक है फॉर्म की तो मैं कह रह यह से जैसा वहां मैंने लगा मुझे तो मैं बोलना हूं कि एटलिस्ट फॉर्म फिल कर दो कुछ भी नहीं जाता है लाश्ट तक क्या मिर्ण होता है कुछ भी नहीं पता है क्या क्या चीजे बदल सकती है बच्चे उस पर रिड्स डालेंगे कुछ भी करेंगे चीजे कहान संस लिखर आएक 15 सामने के अवस्फों सांते ही हो अगा और तो कुछ सॉट करने में तो कुछ होने दने केका चाहिए किसी था है। अगर आपक्तिक लीत कैक्स घंच तो कमें की जाती कि चीजित उल्टा हो गई तो प्र आपके सामने अफसोस के अलावन और कुछ नहीं दाएगा लेकिन अगर आप फॉर्म फिल कर देते हो और चीजे कंडिशन बदर जाती है तो अप लड़ने के कागार पे रहोगे अपनी बात रखने के कागार पे रहोगे दीवी में तो बस मैं यही बात कहूंगा कि अगर आप लोग मेरी बातों पर जाएगे तो आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो बाकी जो होगा वो देखा जाएगा ठीक है मैं पूरी कोसिस कर रहा हूँ कि आप लोगों के साथ नाइसाफी ना हो चीजे सही से चलें तो ये तो आप कंफर्म हो जाओ बीटेक के जो डिफिनिट ट्रेड हैं वो एलिजबल हैं बीए आज तक जो लड़ाई होगी उसमें हम लोग देखा जाएगा तो बस इस वीडियो को जादे से जादे से शेयर करिए मैं बाकी और कुछ नहीं कहूंगा क्यूंकि काफी बच्चों के बीसी और एमसी वाले थे उनका होप था कि ये वैकेंसी हम फिल कर सकते हैं तो लेकिन ज आते हैं करनी हैं जाना एक बार फिर से आयोग पर तो जो होगा फिर देखा जाएगा डिसकस किया जाएगा अगर कोई पॉस्टिव रिस्पॉंस निकलता है तो इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं आप सभी का बहुत बहुत धर्यवाद